देश के रक्षा मंत्री स्रीमान राजनात सहीं जी हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री स्रीराम जैराम ठाकुर जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे साथी हिमाचल नो छोकरो अनुराग ठाकुर हिमाचल सरकार के मंत्री गान अन्य जन प्रतिनि गान चीफ अब डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावज जी आर्मी चीफ रक्षा मंत्रा ले बॉर्डर रोड और नाशन से जुडे सभी साथी और हिमाचल प्रदेश के मेरे भाईयो और भेनो आज का दिन बहुत अइतिहासिक है आज सिर्फ अटल जी का ही सबना नहीं पुरा हुआ है आज हिमाचल प्रदेश के करोडों लोगों का भी दसकों पुराना इंतजार खत्म हुआ है मेरा बहुत बढ़ा सोभाग है कि आज मुझे अटल तनल के लोकारपन का आउसर मिला है और जैसा अभी राजनाज जी ने बताया मैं यहाँ संगठिन का काम देखता था यहाँ के पहड़ों यहाँ के वादियों में अपना बहुत ही उत्तम समय बिताता था और जब अटल जी मनाली में आके रहते थे तो अक्सर उनके पास बैटना गपसब करने आए और मैं और दूमल जी एक दिन चाय पीते पीते इस विशर को बड़े आगरस उनके सामने रख रहे थे और जैसा अटल जी का विशेस था थी वो बड़ी आँखे खोल करके हमें गहराई से पढ़ रहे थे कि हम क्या कह रहे है फिर मुंडी हिला देते थे कि हाँ भाई लेकिन आखिर कर जिस बात को लेकर मैं और दूमल जी उन से लगे रहते थे वो सुझाव अटल जी का सपना बन गया संकल्प बन गया और आज हम उजे एक सिद्धी के रूप में अपनी आखों के सामने देख रहे हैं इससे जीवन का कितना बड़ा संतोस हो सकता है कि आपकल्प ना कर सकते हैं अब से पहले कुछ मिनिट पहले हम सबने एक मोवी भी देखी और मैंने वहाँ एक पिक्चर गैलेरी भी देखी दे मेकिंग आफ अटल टनल अक्सर लोकारपन की चका चौन्दव हैं वो लोग कहीं पीछे रह जाते हैं जिनके परिश्रम से ये सब संभव हुआ है अभेद्य अभेद्य पिर पंजाल का उसको भेद कर एक बहुत कठीन संकल्प को आज पूरा किया गया है इस महायग्य में अपना पसीना बहाने वाले अपनी जान जोखिम में डालने वाले महनत कर जवानों को इंजीनियरों को सभी मजदूर भाई बहनों को आज मैं आदर पुर्वक नमन करता हूँ साथियों अटल टरनल हिमाचल प्रदेश के एक बड़े हिस्से के साथ साथ नए केंदर साथित प्रदेश ले लद्दा की भी लाइफ लाइन बनने वाला है अब सही माइनों में हिमाचल प्रदेश का ये बड़ा खेत्र और ले लद्दा की देश के बाकी हिस्सों से हमेशा जुड़े रहेंगे प्रगति पत पर तेजी से आगे बढ़ेंगे इस टनल से मनारी और केलोंग के बीच इसकी दूरी तीन चार घंटे कम होई जाएगी पहाड के मेरे भाई बहन समझ सकते हैं कि पहाड पर तीन चार घंटे की दूरी कम होने का मतलब क्या होता है साथियों ले लद्दाक के किसानों बागवानों युवाओं के लिए भी अब देश की राजधानी दिल्ली और दूसरे बाजार तक उनकी पहुंच आसान हो जाएगी उनका जोखिम भी कम हो जाएगा यही नहीं यह टडल देव धरा हिमाचल और बुद्ध परंपरा के उस जुडाव को भी ससक्त करने वाली हैं जो भारत से निकल कर आज पूरी दुनिया को नई रा नई रोशनी दिखा रही है इसके लिए हिमाचल और ले लद्धा के सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई साथियों अटल टडल भारत के बॉर्डर इंफरस्ट्रेक्टर को भी नई ताकत देने वाली है यह विश्वस्तरिय बॉर्डर करेक्टिविटी का जीता जाकता प्रमाण है हिमालय का यह हिस्सा हो पस्चिम भारत में रेगिस्तान का विस्तार हो और फिर दक्षिन और पूर्वी भारत का तट्य इलाका यह देश की सुरक्षार समृद्धी दोनों के बहुत बड़े समसाधन है हमेशा से इन ख्षेत्रों के संतुनित और संपूर्ण विकास को लेकर यहां के इंफ्रस्रक्टर को बहतर बनाने की मांग उड़ती रही है लेकिन लंबे समय तक हमार यहां बॉर्डर से जुड़े इंफ्रस्रक्टर के प्रजेक्ट या तो प्लानिंग के स्टेज से बहार ही नहीं निकल पाए या जो निकले वो अटक गए लटक गए भटक गए अटल टनल के साथ भी कभी कभी तो कुछ ऐसा महसूस भी हुआ है साल दोजार दो में अटल जी ने इस टनल के लिए अप्रोज रोड का सिलान्यास किया था अटलची की सरकार जाने के बाद जैसे इस काम को भी भुला दिया गया हालत यह थी कि साल 2013-14 तक टनल के लिए सिर्फ 1300 मिटर यानि डेड़ किलो मिटर से भी कम काम हो पाया था एक्सपर्ट बताते हैं कि जिस रफ्तार से अटल टनल का काम उस समय हो रहा था अगर उसी रफ्तार से काम चला होता तो यह सुरंग साल 2040 में जाकर के शाहिद पुरी होती आप कल्पना करिए आपकी आज जो उम्र है उसमें 20 वर्स और जोड लिजिए तब जाकर लोकों के जीवन में ये दिवस आता उनका सपना पूरा होता जब विकास के पत पर तेजी से आगे बढ़ना हो जब देश के लोगों के विकास की प्रतबल इच्छा हो तो रफ्तार बढ़ानी ही पढ़ती है अटल टनेक के काम में भी 2014 के बाद अभूत पुर्वत तेजी लाई गई बियारों के सामने आने वाली हर अर्चन को हल किया गया नतीजा यह हुआ कि जहां हर साल पहले 300 मिटर सुरंग बन रही थी उसकी गति बढ़ाकर 1400 मिटर प्रति वर्ष हो गई सिर्फ 6 साल में हमने 26 साल का काम पूरा कर लिया साथ यो इन्फास्ट्रक्चर के इतने अहम और बड़े प्रोजेक्ट के निर्मान में देरी से देश का हर तरस से नुक्सान होता है इससे लोगों सुविजा मिलने में तो देरी होती हैं इसका खामियाजा देश को आर्थिक स्तर पर उठाना पड़ता है साल दोजार पांच में ये आकलन किया गया था कि ये टनल लगभग साड़े नौसो करोड रुपे में तैयार हो जाएगी लेकिन लगातार होती देरी के कारण आजे तीन गुना से भी जादा यानि करीब करीब बत्तीसो करोड रुपे से अधिक खर्च कर रहे के बात पूरी हो पाई है कलपना कीजिए कि अगर बीज साल और लग जाते तब क्या स्थित्य होती साथियों कनेक्टिविटी का देश के विकास से सिधा संबन्द होता है जादा से जादा कनेक्टिविटी यानि उतना ही तेज विकास खास कर बॉर्डर एरिया में तो कनेक्टिविटी सीधे सीधे देश की रक्षा जरुरतों से जुड़ी होती है लेकिन इसे लेकर जीस तरह की गंबीरता थी और उसकी गंबीरता की आवशक्ता थी जीस तरह की राजनितिक इच्छा शक्ति की जरुरती दुर्भागे से वैसी नहीं दिखाई गई अटल टनल की तरह ही अनेक महत्वपूर्ण प्रोजेक्श के साथ ऐसा ही व्यहवार किया गया लद्दाख में दौलत बेग ओल्डी के रूप में सामरिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण एर्श्ट्रीप चालीस पचान साल तक बंद रही क्या मजबूरी थी क्या दवाओ था मैं इसके विस्तार में जाना नहीं चाहता इसके बारे में बहुत कुछ कहा जा चुका है बहुत कुछ लिखा जा चुका है लेकिन सच्चा यही है कि दौलत बैग ओल्डी की ऐर्श्ट्रीप वायू सेना ने अपने इरादों की वज़े से शुरू हो पाई उसमें राजनिति की इच्छा सकती कहीं नजर नहीं आई साथियो मैं ऐसे दर्जन और प्रोजेक गिना सकता हूं जो सामरिक दृस्टी से और सुविधा की दृस्टी से बले ही कितने भी महतपूर रहे हो लेकिन बरसों तक नजर अंदाज किये गए मुझे याद है मैं करीब दो साल पहले अटल जी के जिन्मदिन के अवसर पर असम मैं था वहाँ पर बारत के सबसे लंबे रेल रोड बीच बोगी बिल पूल को देश को समर्पित करने का अवसर मुझे मिला था ये पूल आज नौर्थ इस्ट और अरुणाचल प्रदेश से कनेक्टिविटी का बहुत बड़ा माध्यम है बोगी बिल बिच पर भी अटल जी की सरकार के समय ही काम शुरू हुआ था लेकिन उनकी सरकार जाने के बाद फिर इस पूल का काम सुस्त हो गया साल 2014 के बाद ही इस काम ने भी गति पकड़ी और चार साल के भीतर भीतर इस पूल का काम पूरा कर लिया गया अटल जी के साथ ही एक और पूल का नाम जुड़ा है कोसी महासेतु का बिहार में मिधलांचल के दो हिस्सों को जोडने वाले कोसी महासेतु का सिलान्यास अटल जी नहीं किया था लेकिन इसका काम भी उल्जा रहा अटका रहा 2014 में हमें सरकार में आने के बाद कोसी महासेतु का काम भी हमने तेज करवाया अब से कुछ तिन पहले ही कोसी महासेतु का भी लोकारपन किया जा चुका है साथियों देश के करीब करीबहर हिस्से में करेक्टिविटी के बड़े बड़े प्रोजेक्स का यही हाल रहा है लेकिन अब यह स्थिती बदल रही है और बहुत तेजी के साथ बदल रही है बीते छे वर्षों में इस दिशा में अभूत पर्वा प्रयास किया गया है विशेश रुप से बॉर्डर इंफासेक्टर के विकास के लिए पूरी तांकट लगा दी गई है हिमाला एक शेत्र में चाहे वो हिमाचल हो जम्मु कश्मीर हो करगिल ले लद्दाक हो उत्राखन हो सिक्किम हो अरुनाचल प्रदेश हो दर्जन में प्रोजेक्ट पूरे किये जा चुके हैं और अनेकों प्रोजेक्ट पर तेजी से काम चल रहा है सडक बनाने का काम हो पूल बनाने का काम हो सुरंग बनाने का काम हो इतने बड़े स्तर पर देश में इन खेत्रों में पहले कभी काम नहीं हुआ इसका बहुत बड़ा लाब सामान ने जनों के साथ ही हमारे फोजी भाई बहनों को भी हो रहा है सर्दी के मौसम में उन तक रसत पहुँचाना हो उनकी रक्षा से जुड़े साजो सामान हो वो आसानी से पैट्रोरिंग कर सकें इसके लिए सडकों का जान बिछाय जा रहा है साथियों देश की रक्षा जरुरतों देश की रक्षा करने वालों की जरुरतों का ध्यान रखना उनके हीतों का ध्यान रखना हमारी सरकार की सरवोच प्रात्विक्ता में से एक है हिमाचल प्रदेश के हमारे भाईयों भेहनों को आज भी याद है कि वन रैंक वन पैंशिन को लेकर पहले की सरकारों का क्या बरताव था चार दसकों तक हमारे पूर्वफोजी भाईयों को सिर्फ वाईदे ही किये गए कांगजों में सिर्फ पांसो करोर रुपे दिखा कर ये लोग कहते थे कि वन रैंक वन पैंशिन लागू करेंगे लेकिन किया फिर भी नहीं आज वन रैंक वन पैंशिन का लाप देश के लाखो पुर्वफोजीयों को मिल रहा है सिर्फ एरियर के तोर पर ही केंद्र सरकार ने लगभग ग्यारा हजार करोड रुपे पुर्वफोजीयों को दिये हैं हिमाचल प्रडेश के भी करीब करीब एक लाख फोजी साथियों को इसका लाब मिला है हमारी सरकार के फैसले साक्षी है कि हमने जो फैसले की वो हम लागू करके दिखाते हैं देश हित से बड़ा देश की रक्षा से बड़ा हमारे लिए और कुछ नहीं है लेकिन देश ने लंबे समय तक वो दौर भी देखा है जब देश की रक्षा हितों के साथ समझोता किया गया देश की वायू से ना आधुनिक फाइटर प्लेइन मांग दी रही है वो लोग फाइल कि पर फाइल फाइल पर फाइल कभी फाइल खोलते थे कभी फाइल से खेलते थे गोला बारूद हो आधुनिक राइफलें हो बुलेट प्रूप जैकेट्स हो कडाके की ठंड में काम आने वाले उपकरन और अन्य सामान हो सब कुछ ताक पर रख दिया गया था एक समय था जब हमारी ओर्डिनस फैक्ट्रियों की ताकत अच्छे अच्छों के हो सुड़ा देती थी लेकिन देश की ओर्डिनस फैक्ट्रियों को अपने हाल पर छोड़ दिया गया देश में स्वदेश सी लड़ा को विबानों हलिकॉप्ट्रों के लिए एचे एल जेची विश्वस्तरी ये संस्ता बनाई गई लेकिन उसे भी मजबूत करने पर उतना ध्यान नहीं दिया गया बर्सों तक सत्ता में बैठे लोगों के स्वार्थ ने हमारी सयन्यक्यमत्राओं को मजबूत होने से रोका है उसका नुक्षान किया है जिस तेजस लड़ा को विमान पर आदेश को गर्व है उसे भी इन लोगों ने डिब्मे में बन करने के तैयारी करनी थी ये थी इन लोगों की सचाई, ये हैं इन लोगों की सचाई, साथियों अब आज देश में ये स्थिती बदल रही है, देश में ही आधुनिक अस्था सस्त्र बने, मेक इंडिया हत्यार बने, इसके लिए बड़े रिफॉर्म किये गए है, लंबे इंतरजार के बाद, चीफ अब डिफेंस टाप की ववस्ता, अब हमारे सिस्टिम का हिस्सा है, इसे देश की सेनाओं के आवशक्तों के अनुसार, प्रोकॉर्मेंट और प्रोडॉक्शन, दोन में बहतर समन्वे स्थापित हुआ है, अब अनेक ऐसे साजो सामान है, जिनको विदेश से मांगने पर प्रतिबन लगा दिया गया है, वो सामान अब सिरफ भारत के उद्योगों से ही खरीदना जरुरी कर दिया गया है, चाहिए भारत में डिफेंस इंडिस्ट्री में विदेशी निवेश और विदेशी तक्निक आ सके, इसके लिए अब भारतिय संस्थानों को अनेक प्रकार के प्रोशान दिये जा रहे हैं, जैसे जैसे भारत की वैश्विक भुमी का बदल रही है, हमें उसी तेजी से, उसी रप्तार से, अपने इंफास्त्रक्तिर को, अपने आर्थिक और सामरिक सामर्त को भी बढ़ाना है, आत्म निर्भर भारत का आत्म विश्वास, आज जन्र मानस की सोच का हिस्सा बन चुका है, अटल टनल इसी आत्म विश्वास का प्रतीख है, एक पर फिर, मैं आप सभी को, हिमाचल प्रदेश को, और लेक लगजा के लाखो सात्यों को, बहुत-बहुत बधाई, और बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूं, हिमाचल पर, मेरा कितना अधिकार है, ये तो मैंने कह सकता हूं, लेकिन हिमाचल का मुझ पर बहुत अधिकार है, आज के इस कारकम में, समय बहुत कम होने के बावजुद भी, हमारे हिमाचल के प्यार रहे हैं, मुझ पर इतरह दबाव डाल दिया, तीन कारकम बढ़ा दिये, इसके बाद मुझे और दो कारकम में, बहुत कम समय में बोलना है, और इसलिए मैं यहां विस्तार से न बोलते हुए, कुछ बाते दो और कारकम में भी बोलने वाला हूँ, लेकिन कुछ सुझाओं मैं यहां जुरूर देना चाहता हूँ, मेरे इस सुझाओं भारत सरकार के रक्षा मंतराले के लिए भी है, भारत सरकार के शिक्षा मंतराले के लिए भी है, और बियारों के काम अपने आप में हैं एंजिनेरिंग की दृष्टी से वर्क कल्चर की दृष्टी से यूनीक है पिछले इतने वर्षों में जब से इसका डिजाइनिंग का काम शुरू हुआ कागज पे लिखना शुरू हुआ तब से लेकर कब तक अब एक हजार पंद्रा सो लोगे ऐसे च्छाटे मद्दूर भी हो सकता है और टॉप व्यक्ति भी हो सकता है उसने जो काम किया है उसका अपना जो अनुभव है उसको वो अपनी भाषा में लिखे एक पंद्रा सो लोग पूरी प्रोसेस को अगर लिखेंगे कब क्या हुआ कैसे हुआ एक ऐसा खाना नहीं पहुचा होगा कैसे काम किया होगा उस बात का भी बड़ा महत्पफ होता है कि कभी कोई सावान पहुचने वाला होगा बर्प के कारण पहुचा नहीं होगा कैसे काम किया होगा कभी कोई एंजिनेरिंग चलेंज आया होगा कैसे किया होगा मैं चाहूंगा कि कम से कम पंदरा सो लोग हर स्तर पे काम करने वाले पांच पेज छे पेज दस पेज अपना अनुभव डिखे किसी एक बेक्ति को जिम्मिवारी दीजिए फिर उसको फोड़ा ठिक ठाक करके लेंग्वेज बगेर करके डोकुमेंटिशन करना चाहिए और छापने की ज़रूत नह तो भी चलेगा दूसरा मेरा स्रिक्षा मंद्र लेसे आर्गर है कि हमारे देश में जितने भी टेक्निकल और एंजिनिंग से जुड़े उनिवर्सिटीज है उन उनिवर्सिटीज के बच्चों को के स्टड़ी का काम दिया जाएं और हर वर्ष एक एक उनिवर्सिटी से बच्चों की एक बैच इहां आए के स्टड़ी के कैसे कलपना हुई कैसे बना कैसे चुनवती आई कैसे रास्ते निकाले और दुनिया में सबसे उची और सबसे लंबी जगा पे विश्व में नाम कमाने वाली स्टैनल का एंजिनिरिंग नॉलेश हमारे देश के स्टूलें इसको होना ही चाहिए इतना ही नहीं ग्लोबली भी मैं चाहूंगा M.E.A. के लोग कुछ उनिवर्सिटी को इन्वाइट करें वहां की उनिवर्सिटी के स्टड़ी के लिए हां आए है प्रोजिकर पर स्टड़ी करें दुनिया के अंदर हमारे इस ताकत की पहचान होनी चा चाहिए सीमित संसाधनों के बाद भी कैसे अध्भूत काम वर्तमान पीडी के हमारे जवान कर सकते हैं इसका ज्ञान दुनिया को होना चाहिए और इसलिए मैं चाहूंगा कि रक्षा मंत्राले, शिक्षा मंत्राले, M.E.A., बियारों सब मिल करके एक प्रकार से लगातार य एजुकेशन का हिस्सा बन जाए, टनल का काम, हमारी एक पूरी नई पीडी से त्यार हो जाएगी, तो टनल एक इंफासेक्टर बनेगा, लेकिन मनुष्य निर्मान भी बहुत बड़ा काम होता है, हमारे उत्तम इंजिनियर बनाने का काम भी ये टनल कर सकती है, और उस मानों का अभिनन्द करता हूं, जिनोंने इस काम को बखुबी निभाया है, बखुबी पुरा किया है, और देश का मान बढ़ाया है, बहुत बहुत धन्यवाद।